दोस्तो आप वर्काउट करते हो एक्सरसाइज करते हो पर आपको रिजल्ट्स नहीं मिलते तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसी गलतियां जो बहुत से लोग वर्काउट के बाद करते हैं जिससे उन्हें रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं उनक एक अच्छी बॉडी बनाना चाहते हैं तो आपको वर्काउट के 45 से 60 मिनिट के अंदर एक हाई प्रोटीन और काप्स वाली मील लेना बहुत ज़ादा जरूरी है mistake number 3, body cool down ना करना दोस्तों जिस तरह से आप वर्काउट से पहले warm up करते हैं ठीक उसी तरह से वर्काउट के बाद stretching करके body को cool down करना भी काफी ज़रूरी है mistake number 4, rest ना करना तो तो वर्काउट के तुरंत बाद बोडी को rest देना काफी important है क्योंकि जब आप rest देते हो तो वर्काउट के दोरान जो muscles break होती है उनको recover होने में मदद मिलती है